हेलो फ्रेंड्स आज हम लेकर के आए हैं दरोगा के दरोगा के लिए पीटी और मेंस का टेस्ट पेपर, ठीक है, जिसमें हम लोग जीके जीएस कवर करेंगे सौ क्वेश्चंस का, ठीक है। मैथ्स के लिए हम लोग अलग से लेकर के आएँगे वीडियो। तो आज आइए देखते हैं सौ क्वेश्चंस दरोगा, bihar ssc और bihar police के लिए। चलिए आइए, तो पहला क्वेश्चन देखते हैं हमारा। अनुच्छेद तीन सौ छप्पन के तहत आपातकाल की घोषणा के बाद राज्य का शासन कौन चलाता है? तो तीन सौ छप्पन के तहत जब आपातकाल की घोषणा होती है राष्ट्रपति के द्वारा, तो राष्ट्रपति शासन लागू हो जाता है राज्य में, और उसका जो शासन चलाने वाला है वो राज्यपाल है, जो कि राष्ट्रपति के दिशा निर्देश में काम करते हैं, ठीक है। तो हमारा ऑप्शन हो जाएगा सी, यानी हमारा ऑप्शन सी नंबर सही हो जाएगा, ठीक है। आइए अब आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। यानी निम्नलिखित में से भारत की राजभाषा क्या है? दूसरा क्वेश्चन है हमारा कि निम्नलिखित में से भारत की राजभाषा क्या है? तो भारत की राजभाषा जो है वो देवनागरी लिपि है हिंदी में, यानी कि ऑप्शन ए जो है से हमारा सही आंसर होगा, ठीक है। आइए तीसरे क्वेश्चन की ओर चलते हैं। यह हमारा निम्नलिखित में से सत्यमेव जयते कहाँ से लिया गया है? तो सत्यमेव जयते जो है वो मुंडको उपनिषद से लिया गया है। ये आपका ऑप्शन ए सही हो जाएगा, ठीक है। अब आइए चौथे क्वेश्चन की ओर चलते हैं। निम्नलिखित में से होम रूल मूवमेंट किसने शुरू किया था? तो होम रूल मूवमेंट जो है एनी बेसेंट ने भी शुरू किया था और बाल गंगाधर तिलक ने भी शुरू किया था। तो ये हमारा बी ऑप्शन सही होगा, एनी बेसेंट तथा बाल गंगाधर तिलक दोनों अलग-अलग जगहों पे शुरू किए थे, ठीक है। यानी कि हमारा ऑप्शन बी सही हो जाएगा, ठीक है। अच्छा, आइए पांचवें क्वेश्चन की ओर चलते हैं। तुम मुझे खून दो मैं तुम्हें आज़ादी दूंगा किसने कहा था? तो तुम मुझे खून दो मैं तुम्हें आज़ादी दूंगा का नारा जो है ये सुभाष चंद्र बोस का नारा है, यानी ऑप्शन हमारा सी सही हो जाएगा। अब आइए छठे क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। तो छठा क्वेश्चन है हमारा कि निम्नलिखित में से भारत की अधिकतम उत्तरीय अक्षांश, ये उत्तरीय अक्षांश नहीं बल्कि उत्तरीय अक्षांश है, नॉर्थ, ठीक है। तो ये सबसे अधिकतम अगर उत्तरीय अक्षांश की बात करता है तो सैंतीस डिग्री छः मिनट होगा, सैंतीस डिग्री छः मिनट, ठीक है। अच्छा, सी ऑप्शन हमारा सही हो जाएगा। अब आइए हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से अफ्रीका को यूरोप से कौन अलग करता है? तो अफ्रीका को यूरोप से करने वाला जो सागर है वो है हमारा मेडिटेरियन सी है, ठीक है, मेडिटेरियन सी। ये लाल सागर जो है अफ्रीका के तटवर्ती इला-, इलाकों में है आपका, अ, लाल सागर। मेडिटेरियन सी जो है से आपको अफ्रीका को यूरोप से अलग करता है, ठीक है। तो हमारा ऑप्शन हो जाएगा बी।
अब आइए नेक्स्ट क्वेश्चन पे। इसमें हमारा बर्फ़ पिघलने पर निम्नलिखित में से क्या होता है? तो जब बर्फ़ पिघलता है तो उसका आयतन जो है से घट जाता है, यानी कि जब बर्फ़ बनता है तो उसका आयतन बढ़ जाता है, पानी से जब बर्फ़ बनता है तो उसका आयतन बढ़ जाता है, तो बर्फ़ पिघलेगा तो उसका आयतन जो है से घट जाएगा, यानी ऑप्शन बी हमारा सही आंसर होगा। ठीक है, आइए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा कि से विटामिन निम्नलिखित में से किस विटामिन की कमी से बच्चों में रिकेट्स की बीमारी होती है? तो बच्चों में रिकेट्स की बीमारी जो है विटामिन डी की कमी से होती है, विटामिन सी की कमी से स्कर्वी होता है, विटामिन बी की कमी से बेरी बेरी होता है, विटामिन ए की कमी से रतौंधी होता है। ठीक है, अच्छा, कहीं कहीं पे हमारा इसका साइंटिफिक नेम भी पूछ लिया जाता है, जिसमें विटामिन ए का साइंटिफिक नेम जो होता है वो हमारा रेटिनॉल होता है, विटामिन बी का थायमिन होता है बी वन का, और विटामिन सी का जो है से अस्कॉर्बिक एसिड होता है, विटामिन डी का कैल्सीफेरॉल होता है। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है निम्नलिखित में से मशरूम क्या है? मशरूम जो है से ये प्रोटीन का बहुत बड़ा स्रोत होता है, ये हमारा कवक होता है जो कि ज़मीन के ऊपर फलता है। ठीक है, कवक होता है एक तरह का फल ही कह सकते हैं जो कि कवक होता है। ठीक है, यानी ऑप्शन बी हमारा सही हो जाएगा। ठीक है, अब आइए नेक्स्ट है हमारा निम्नलिखित में से किडनी की बीमारी से किसका संबंध है? तो किडनी की बीमारी जो है आपका वो डायलिसिस, जब किडनी ख़राब हो जाती है तो हम लोग पेशेंट को डायलिसिस पे रखते हैं। डायलिसिस से ही हमारा जो प्योर ब्लड है उसको पूरा बॉडी में हम लोग सप्लाई देते हैं। ठीक है, तो डायलिसिस जो है से किडनी की बीमारी से संबंधित होता है। ठीक है, तो आइए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। निम्नलिखित में से प्राकृतिक रूप से प्राप्त होने वाला सबसे भारी तत्व कौन सा है? तो ये ऑप्शंस के हिसाब से हमारा जो सबसे भारी तत्व है वो हमारा है यूरेनियम, यानी कि यूरेनियम हमारा सबसे भारी तत्व है। ठीक है, और अगर ऐसे बात किया जाए सबसे भारी तत्व तो वो होता है हमारा ऑस्मियम। ठीक है, अच्छा, अब हमारा आता है नेक्स्ट क्वेश्चन तेरह नंबर, निम्नलिखित में से कौन गवर्नर जनरल जो हैं वो डॉक्ट्रिन ऑफ लैप्स से संबंधित है, यानी हड़प की नीति। डॉक्ट्रिन ऑफ लैप्स का मतलब होता है हड़प की नीति हिंदी में। तो हड़प की नीति जो है लॉर्ड डलहौजी ने शुरू किया था, जिसके तहत उन्होंने अवध अवध को मिला लिया था हड़प की नीति के तहत। तो ये मतलब कि हड़प की नीति जो है शुरू करने वाले वो लॉर्ड डलहौजी हैं। ठीक है, अच्छा, अस्थाई बंदोबस्त जो है वो लॉर्ड कॉर्नवालिस ने शुरू किया था। लॉर्ड कॉर्नवालिस ने ही अपना अस्थाई बंदोबस्त शुरू किया थे। ठीक है, अच्छा, अब आइए नेक्स्ट हमारा चौदह नंबर क्वेश्चन, निम्नलिखित में से किसकी वजह से एसिड रेन होती है? तो एसिड रेन जो है वो वायु प्रदूषण के कारण से होती है, तो ये हमारा ऑप्शन डी सही हो जाएगा, ठीक है, वायु प्रदूषण। अच्छा, अब हमारा जर्मन सिल्वर में चांदी का क्या प्रतिशत होता है? तो दोस्तों जर्मन सिल्वर जो है वो हमारा निकेल और जिंक, जिंक और कॉपर का मिश्र धातु है, ठीक है। तो इसमें सिल्वर है ही नहीं, तो इसका मतलब है कि सिल्वर का परसेंटेज इसमें जीरो हो जाएगा, ठीक है, यानी जीरो परसेंट होता है हमारा जर्मन सिल्वर में चांदी का प्रतिशत जो है जीरो होता है, यानी बी ऑप्शन सही होगा, ठीक है। अब आइए नेक्स्ट हमारा सोलह नंबर क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस भारतीय ने सबसे पहले नोबेल पुरस्कार प्राप्त किया था? तो सबसे पहले नोबेल पुरस्कार प्राप्त करने वाले भारत के जो हैं से वो रविंद्रनाथ टैगोर हैं। 1913 में इनको नोबेल पुरस्कार दिया गया था रविंद्रनाथ टैगोर को, ठीक है। अब आइए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। सत्रह नंबर क्वेश्चन कहता है कि राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग का अध्यक्ष कौन होता है? तो राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग का जो अध्यक्ष होता है वो होते भारत के सेवानिवृत्त मुख्य न्यायाधीश होते हैं। भारत के सेवानिवृत्त मुख्य न्यायाधीश जो होते हैं वो राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग के अध्यक्ष होते हैं, यानी ऑप्शन डी हमारा सही हो जाएगा, ठीक है। अब है नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा कि साइक्लोन हेलेन से निम्नलिखित में से कौन प्रभावित हुआ था? तो साइक्लोन हेलेन से जो है हमारा आंध्र प्रदेश के क्षेत्र जो है वो प्रभावित हुए थे, ठीक है। तो इसका ऑप्शन ए हमारा सही हो जाएगा। साइक्लोन हेलेन से हमारा आंध्र प्रदेश का जो क्षेत्र है वो हमारा प्रभावित हुआ था, ठीक है। तो अब आइए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा कि नेल्सन मंडेला, नेल्सन मंडेला ने निम्नलिखित में से किसके विरुद्ध संघर्ष किया? तो ये नेल्सन मंडेला चूँकि काले रंग के थे, यानी कि उनका जो रंग था वो आ, काला था, तो वो रंग भेद को पर, से प्रभावित थे, ठीक है। तो उसके विरुद्ध उन्होंने संघर्ष किया था आ, साउथ अफ्रीका में। तो ये हम कह सकते हैं कि नेल्सन मंडेला ने है जो वो रंग भेद की नीति को आ, दूर किया, विरुद्ध संघर्ष किए थे, ठीक है। अब बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, यानी कि ये हमारा ऑप्शन ए सही हो जाएगा उन्नीस का। अब आइए नेक्स्ट है हमारा नर्मदा नदी निम्नलिखित में से कहाँ से निकलती है? तो नर्मदा नदी जो है वो आपको अमरकंटक से निकलती है, ठीक है, अमरकंटक से निकलती है नर्मदा नदी। ये अमरकंटक से और भी नदियाँ निकलती हैं, जो एक है सोन नदी, ये भी हमारा नर्मदा जो निकलती है अमरकंटक से ही निकलती है। और ये जो है सोन नदी आपका गंगा नदी में मिल जाती है और नर्मदा नदी जो है से जा कर के अरब सागर की खाड़ी में जाके गिरती है, ठीक है। यानी कि दोनों अपोजिट डायरेक्शंस में फ्लो करती है, ठीक है। अच्छा, अब नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर आते हैं, यानी हम, हमारा बीस का बी आंसर सही हो जाएगा, अमरकंटक, ठीक है। अच्छा, अब आइए नेक्स्ट है हमारा, निम्नलिखित में से किस, किसने जालियांवाला बाग नरसंहार के लिए माइकल ओ डायर की हत्या की थी? तो माइकल ओ डायर की हत्या जो है ऊधम सिंह ने की थी और वो ऊधम सिंह जो थे इंग्लैंड गए थे उनकी हत्या करने के लिए, ठीक है, और वहाँ जा कर के उन्होंने माइकल ओ डायर की हत्या की थी, ठीक है। फिर बाद में इनको भी वहाँ पे फांसी दे दिया गया था, ठीक है। तो इक्कीस का आपका सी ऑप्शन सही होगा, ऊधम सिंह। फिर है हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन कि निम्नलिखित में से किसने टेस्ट ऑफ माय लाइफ पुस्तक लिखी थी? दोस्तों ये क्वेश्चन पूछा हुआ है bihar ssc में। अब हमारा टेस्ट ऑफ माय लाइफ जो पुस्तक है वो युवराज सिंह की पुस्तक है, ठीक है, यानी कि सी ऑप्शन सही हो जाएगा, ठीक है। फिर कहता है रूबी का लाल रंग निम्नलिखित में से किसके कारण होता है? तो रूबी का जो लाल रंग है वो हमारा होता है क्रोमियम ऑक्साइड के वजह से, ठीक है, क्रोमियम ऑक्साइड यानी कि सी ऑप्शन सही हो गया, ठीक है। अब आते हैं चौबीस नंबर क्वेश्चन पे, निम्नलिखित में से भारत और श्रीलंका को कौन अलग करता है? तो भारत और श्रीलंका को अलग करने वाला जो हमारा जल संधि है वो पाक स्ट्रेट है, पाक जलडमरू मध्य है, जो भारत और श्रीलंका को अलग करती है, यानी कि चौबीस नंबर क्वेश्चन हमारा इसका आंसर जो है बी हो जाएगा। चौबीस नंबर क्वेश्चन का आंसर बी हो जाएगा, यानी कि भारत श्रीलंका को अलग करने वाली जलडमरू मध्य पाक स्ट्रेट है, ठीक है। अब आइए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, निम्नलिखित में से किस राज्य में सबसे अधिक तांबे के अयस्क का भंडार है? तो सबसे अधिक तांबे के अयस्क का भंडार जो है वो राजस्थान में है। खेतड़ी तांबा उद्योग जैसे वहीं पे है हमारा राजस्थान में ही। तो सबसे अधिक तांबे के अयस्क का भंडार जो है वो राजस्थान में, यानी पच्चीस का डी आंसर सही हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा कि निम्नलिखित में से किस राज्य से कर्क रेखा नहीं गुजरती है? तो कर्क रेखा जो है वो मध्य प्रदेश से गुजरती है, उत्तर प्रदेश से नहीं गुजरती है, मध्य प्रदेश से गुजरती है, गुजरात से गुजरती है और झारखंड से भी गुजरती है, यानी कि उत्तर प्रदेश हमारा इसमें सही आंसर हो जाएगा, उत्तर प्रदेश से नहीं गुजरती है। इसके अलावा भी अगर हम लोग बात करें तो एक आप ट्रिक याद रख सकते हैं, मित्र पर गमछा झार, यानी कि मी से मिजोरम, मिजोरम और फिर हो गया हमारा त्रिपुरा, त्रिपुरा, त्रिपुरा और फिर आपका मित्र पर गमछा झार, यानी कि प से पश्चिम बंगाल हो गया आपका, पश्चिम बंगाल, और र से राज प र अच्छा फिर हमारा हो जाता है ग से गुजरात हो गया, म से मध्य प्रदेश हो गया, और झ से झारखंड, और एक राजस्थान आ जाता है, र से राजस्थान आ जाता है, ठीक है। ये हमारा जो है से ट्रिक के ज़रिए आप याद रख सकते हैं। उत्तर प्रदेश इसमें नहीं आता है, यानी कि 26 का जो आंसर होगा वो हमारा उत्तर प्रदेश होगा, ठीक है। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। सत्ताईस नंबर क्वेश्चन, निम्नलिखित में से किस राज्य में सर्वाधिक वन क्षेत्र है? तो सर्वाधिक वन क्षेत्र जो है हमारे दोस्तों वो मध्य प्रदेश में हमारा सर्वाधिक वन क्षेत्र है, ठीक है। सबसे ज़्यादा वन क्षेत्र आपको मध्य प्रदेश में देखने को मिलता है, ठीक है। अगर सबसे परसेंटेज में अगर बात किया जाए कि सबसे परसेंटेज में सबसे ज़्यादा कहाँ पे है, तो मिजोरम हमारा आंसर होगा, लेकिन सर्वाधिक अगर वन क्षेत्र की बात किया जाए तो मध्य प्रदेश में हमारा होगा, ठीक है। अब आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा अट्ठाईस, निम्नलिखित में से कौन भारत का सर्वोपरि विधि अधिकारी होता है? सर्वोपरि विधि अधिकारी जो है भारत के अटॉर्नी जनरल होते हैं, जो कि सर्वोच्च विधि अधिकारी होते हैं, ठीक है। तो ये हमारा अट्ठाईस का बी आंसर हो जाएगा, ठीक है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। तो उनतीस नंबर क्वेश्चन में कहता है कि मानव हृदय में कितने चैम्बर होते हैं? मानव हृदय में कितने चैम्बर होते हैं? तो मानव हृदय में जो है वो चार चैम्बर होते हैं, यानी चार बेसमी होता है मानव जो है चार बेसमी होता है, चार चैम्बर होता है, ठीक है। अब एक क्वेश्चन आपको इसमें हृदय में जो चैम्बर होते हैं उसके आधार पर एक क्वेश्चन और बनता है, जो ज़्यादातर पूछा गया क्वेश्चन है वो है कि मेढक के हृदय में कितने चैम्बर होते हैं? तो वो तीन चैम्बर होते हैं उसके हृदय में, मेढक के हृदय में तीन चैम्बर होते हैं, ठीक है। वो भी क्वेश्चन कई बार पूछा गया है। अच्छा, नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा कि निम्नलिखित में से किस रक्त समूह व्यक्ति जो है सर्वग्राही कहलाता है, यानी कि सर्व सारे ब्लड ग्रुप को वो एक्सेप्ट करने वाला जो है हमारा वो ग्रुप है ए बी, यानी ऑप्शन ए हमारा सही है। और सब सर्वदाता जो है वो हमारा होता है ओ, ओ जो है सभी को दे सकता है, और ए बी जो है से हमारा सबसे ले सकता है, यानी सर्वग्राही होता है हमारा ये, ठीक है। तो ये हमारा आंसर ये हो जाएगा इसका। बी जो है से सर्वदाता होता है, सर्वग्राही नहीं होता है, ठीक है। अब आइए नेक्स्ट है हमारा कि निम्नलिखित में से कौन सा विटामिन रक्त जमाने में मदद करता है? तो विटामिन के जो है रक्त को जमाने में मदद करता है। विटामिन के जो है रक्त को जमाने में मदद करता है। अगर किसी व्यक्ति का पैर वगैरह कट जाता है तो जो रक्त, जो ब्लड निकलने लगता है तो उसको जमाने के लिए विटामिन के जो है से हेल्प करता है, ठीक है।
अच्छा, अब नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। तो हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस दिन सेना दिवस मनाया जाता है? तो सेना दिवस जो है हमारा पंद्रह जनवरी को मनाया जाता है। पंद्रह जनवरी जो है सेना दिवस के रूप में मनाते हैं। बारह जनवरी जो है हमारा युवा दिवस के रूप में मनाते हैं। और सात ये चौदह जनवरी तो मकर संक्रांति हो जाती है, ठीक है। एक क्वेश्चन यहाँ से और पूछा जाता है, पच्चीस जनवरी जो है हमारा वो मतदाता दिवस के रूप में मनाया जाता है। पच्चीस जनवरी मतदाता दिवस के रूप में मनाया जाता है। और तीस जनवरी को शहीद दिवस के रूप में हम लोग मनाते हैं, ठीक है। तो ये क्वेश्चन आप याद रख सकते हैं। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। बस तैंतीस नंबर कहता है निम्नलिखित में से किससे ध्वनि नहीं गुजर सकती है? तो ध्वनि नहीं गुजर सकती है चूँकि ध्वनि जो है से जब भी गुजरेगा तो किसी न किसी मीडियम से होकर के गुजरती है। निर्वात जो है से कोई मीडियम हुआ नहीं, तो इसका मतलब है कि से निर्वात से होकर के ध्वनि नहीं गुजरती है, निर्वात से होकर के ध्वनि नहीं गुजरती है। अगर क्वेश्चन अगर पूछा जाता है कि इससे सबसे ज़्यादा सबसे ज़्यादा स्पीड में किससे ध्वनि गुजरती है, तो स्टील में, स्टील में जो है सबसे ज़्यादा स्पीड होता है, सबसे ज़्यादा स्पीड होता है, ध्वनि का सबसे ज़्यादा स्पीड होता है, ठीक है, स्पीड सबसे ज़्यादा होता है, ठीक है, किसमें, तो स्टील में, ठीक है। अब आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन थर्टी फोर नंबर पे। इसमें हमारा कहता है कि निम्नलिखित में से फलों को कृत्रिम रूप से पकाने में कौन सी गैस का प्रयोग किया जाता है? तो फलों को कृत्रिम रूप से पकाने के लिए हम लोग एसिटिलीन गैस का इस्तेमाल करते हैं। फलों को कृत्रिम रूप से पकाने के लिए हम लोग एसिटिलीन गैस का इस्तेमाल करते हैं, ठीक है। अब आइए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर आते हैं। निम्नलिखित में से किससे भीमसेन जोशी संबंधित हैं? तो भीमसेन जोशी जो हैं वो गायन से संबंधित है, वो गायक हैं, गायन से संबंधित हैं, ठीक है। तो ये हमारा ऑप्शन थर्टी फाइव का सी हो जाएगा। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। संसदीय चुनाव में उम्मीदवार की आयु कम से कम कितनी होनी चाहिए? तो संसदीय चुनाव में उम्मीदवार की आयु है जो कम से कम पच्चीस वर्ष होनी चाहिए। पच्चीस वर्ष पूरी आ, कर चुका होगा कोई उम्मीदवार तभी वो संसदीय चुनाव को लड़ सकता है, ठीक है। फिर हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है थर्टी सेवन, अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के समय गवर्नर जनरल कौन था? तो अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के समय जो हमारा गवर्नर जनरल था वो लॉर्ड कैनिंग था। अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के समय गवर्नर जनरल जो था वो लॉर्ड कैनिंग था, ठीक है। ये हमारा सैंतीस का बी ऑप्शन सही हो जाएगा। यानी अब आते हैं अड़तीस नंबर क्वेश्चन पे। कहता है कि महात्मा बुद्ध किस वंश से संबंधित थे? तो महात्मा बुद्ध जो थे वो शाक्य मुनि थे, यानी शाक्य वंश से संबंधित थे, ठीक है। महात्मा बुद्ध जो है किस वंश से संबंधित है? तो शाक्य वंश से संबंधित है, यानी कि अड़तीस का सी ऑप्शन सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं।
थर्टी नाइन पे कहता है कि निम्नलिखित में से किसने किला राय पिथौरागढ़ का निर्माण किया था? तो किला राय पिथौरागढ़ का निर्माण जो किया था वो पृथ्वीराज चौहान ने किया था, राय पिथौरा में किया था, ठीक है। राय पिथौरा में पृथ्वीराज चौहान ने किला राय पिथौरागढ़ का निर्माण करवाया था, ठीक है। अब आइए नेक्स्ट है हमारा फोर्टी नंबर क्वेश्चन कि भूदान आंदोलन, भूदान आंदोलन जो है किसने प्रारंभ किया? तो भूदान आंदोलन जो है वो हमारे विनोबा भावे ने शुरू किया था। भूदान आंदोलन जो है वो विनोबा भावे ने शुरू किया था, ठीक है। अच्छा, हाँ, सत्याग्रह आंदोलन जो महात्मा गांधी ने शुरू किया था यहाँ पे चंपारण में, ठीक है। भूदान आंदोलन से संबंधित हमारा विनोबा भावे हैं उन्नीस सौ उनहत्तर ईस्वी में, ठीक है। अच्छा, अब आइए नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा फोर्टी वन, कथक कली नृत्य किस राज्य से संबंधित है? तो कथक कली नृत्य का शुरुआत जो केरल राज्य में हुआ था, यानी कि केरल राज्य से संबंधित है हमारा कथक कली नृत्य, ठीक है। अब आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। भारत सरकार किससे अधिक राजस्व प्राप्त करता है? तो भारत सरकार जो सबसे अधिक राजस्व जो है वो आयकर से यानी इनकम टैक्स से प्राप्त करता है, ठीक है। भारत सरकार जो सबसे अधिक राजस्व जो है आयकर यानी इनकम टैक्स से प्राप्त करता है। अब क्वेश्चन है नेक्स्ट हमारा फोर्टी थ्री कि किन दो महासागरों को पनामा नहर जोड़ती है? तो पनामा नहर जो है प्रशांत और अटलांटिक महासागर को जोड़ती है। पनामा नहर जो है वो प्रशांत और अटलांटिक महासागर को जोड़ती है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन पे हम लोग आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा कि कौन सी पंचवर्षीय योजना केवल चार वर्ष की थी? तब पांचवी पंचवर्षीय योजना जो थी वो केवल चार वर्ष की थी। पांचवी पंचवर्षीय योजना जो थी वो चार वर्ष की थी। मोरारजी देसाई ने आकर करके उसको रद्द कर दिए थे, ठीक है। तो पांचवी पंचवर्षीय योजना हमारा चार वर्ष की थी, ठीक है। नेक्स्ट हमारा है भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन कहाँ स्थित है? तो भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन जो है ये हमारा बेंगलुरु में अवस्थित है, ठीक है। अब आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। इसरो का गठन किस वर्ष किया गया था? तो इसरो का गठन जो है ये आपका उन्नीस सौ उनहत्तर ईस्वी में किया गया था। इसरो का गठन जो है उन्नीस सौ उनहत्तर ईस्वी में किया गया था। इसी वर्ष जो है आपको अमेरिका से नासा वालों ने चा, चाँद मिशंस को अंजाम दिया था, यानी कि नील आर्मस्ट्रांग को चाँद पे भेजा गया था, ठीक है। अच्छा, हाँ, नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा आभासी लगान परिघटना जो है वो दीर्घावधिक होता है। आभासी लगान परिघटना जो है वो दीर्घावधिक होता है। आभासी दीर्घावधिक लगान परिघटना होता है, ठीक है। यह हमारा ऑप्शन बी हो जाएगा, यानी कि फोर्टी सेवन का बी। नेक्स्ट हमारा है फोर्टी एट, भारतीय उच्चतम न्यायालय के न्यायाधीशों की नियुक्ति कौन करता है? तो भारतीय उच्चतम न्यायालय के न्यायाधीशों की नियुक्ति जो है वो हमारे जो राष्ट्रपति हैं वो करते हैं, ठीक है। यानी उच्चतम न्यायालय के जितने भी न्यायाधीश होते हैं सबकी नियुक्ति राष्ट्रपति के द्वारा होती है, ठीक है।
अब आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। फोर्टी नाइन में है हमारा कि जो अधिकार कर्तव्यों अधिकार कर्तव्यों में ही निहित होता है। अधिकार जो होता है वो कर्तव्यों में ही निहित होता है, यानी कि ये हमारा सेंटेंस कंप्लीट होगा, में ही, में निहित हो, होता है, ठीक है। यानी कि फोर्टी नाइन का सी, अधिकार जो अधिकार है वो कर्तव्यों में निहित होता है, ठीक है। अब फोर्टी नाइन का हमारा सी हो गया। अब नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, फिफ्टी नंबर, सत्याग्रह शब्द का निर्माण किसने किया था? तो सत्याग्रह शब्द का निर्माण हमारा गांधी जी ने किया था, इन्होंने शुरू किया था चंपारण सत्याग्रह 1917 ईस्वी में, ठीक है। उससे पहले भी इन्होंने सत्याग्रह का प्रयोग किया था दक्षिण अफ्रीका में, ठीक है, जहाँ पे इन्होंने इंडियन ओपिनियन नामक पुस्तक का भी रचना किया था, ठीक है। अब आइए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय वन सेवा की स्थापना कब की गई? भारतीय वन सेवा की स्थापना जो है, भारतीय वन सेवा की स्थापना वो एक जुलाई उन्नीस सौ छियासठ ईस्वी को की गई थी, यानी ऑप्शन ए हमारा सही हो जाएगा। भारतीय वन सेवा की स्थापना जो है एक जुलाई उन्नीस सौ छियासठ ईस्वी को की गई थी, यानी ऑप्शन ए हमारा सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है हमारा, भारतीय संविधान के किस संशोधन अधिनियम द्वारा पंचायती राज व्यवस्था को संवैधानिक दर्जा दिया गया? तब पंचायती राज व्यवस्था को संवैधानिक दर्जा जो है वो तिहत्तरवें संविधान संशोधन में दिया गया, तिहत्तरवें संविधान संशोधन के द्वारा दिया गया, यानी कि 52 का हमारा ऑप्शन सी सही हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट है हमारा, निम्नलिखित में से किसे भारत का तोता कहा जाता है? भारत का तोता जो है अमीर खुसरो को कहा जाता है। अमीर खुसरो जो है ये सात सल, सात सुल्तानों के काल को देखने वाले एक व्यक्ति हैं जो मतलब कि इनको भारत का तोता कहा जाता है। साथ ही साथ ये तबला का इनको निर्माता भी कहा जाता है, तब, तबला के खोजकर्ता कहा जाता है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, भारत किसके वायसराय काल में स्वतंत्र हुआ था? भारत जो है किसके वायसराय में स्वतंत्र होता था? तो ये तो माउंटबेटन थे, भारत के सबसे अंतिम वायसराय जो है हमारा माउंटबेटन थे, लॉर्ड माउंटबेटन, यानी कि हमारा भारत के जो वायसराय थे स्वतंत्रता के समय वो माउंटबेटन थे। माउंटबेटन योजना ही आया था जिसके जिसमें हम लोग स्वतंत्र हुए थे, ठीक है। अब आइए, यानी हमारा 54 का आंसर डी हो जाएगा। अब आइए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। रूसी क्रांति किस वर्ष हुई थी? रूसी क्रांति किस वर्ष हुई थी? तो ये हमारा जब हमारा हमारे यहाँ चंपारण सत्याग्रह चल रहा था तो उसी समय रूसी क्रांति भी हुई थी, ठीक है, यानी कि 1917 में चंपारण सत्याग्रह भी 1917 में यहाँ हुआ था, गांधी जी के द्वारा चलाया गया था, और वो रूसी क्रांति भी 1917 में हुई थी रूस में।
ठीक है। अच्छा, फिर हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है 56 नंबर की कुषाण वंश के प्रसिद्ध राजा का नाम बताइए। तो कुषाण वंश के सबसे प्रसिद्ध राजा जो है वो कनिष्क हैं, ठीक है। कुषाण वंश के सबसे प्रसिद्ध राजा कनिष्क हैं, जिनके शासनकाल में चतुर्थ बौद्ध संगीति हुई थी, कहाँ? तो ये जम्मू कश्मीर में हुआ था, ठीक है। अच्छा, अब आइए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं, 57 नंबर क्वेश्चन की ओर। कहता है कि वर्तमान दौलताबाद जहां मोहम्मद बिन तुगलक ने दिल्ली से राजधानी को स्थानांतरित किया था, किसके समीप स्थित है? तो दौलताबाद जो है ये आपका महाराष्ट्र में है, जो कि औरंगाबाद जिले के नज़दीक स्थित है, ठीक है। इसका ऑप्शन बी सही हो जाएगा, दौलताबाद औरंगाबाद के नज़दीक स्थित है। किस भारतीय राज्य को चाय का उत्पादक राज्य नहीं माना जाता है? तो चाय का उत्पादक राज्य जो है हम लोग छत्तीसगढ़ को नहीं मानते हैं। छत्तीसगढ़ जो है से हमारा चाय का उत्पादक राज्य नहीं है, बट ये चावल का कटोरा कहलाता है। छत्तीसगढ़ जो है चावल का कटोरा कहलाता है, बट ये जो चाय का उत्पादक राज्य नहीं माना जाता है, ठीक है। यानी ऑप्शन डी सही हो जाएगा अंठावन का। उनसठ है हमारा भारत में सबसे ऊंचा पठार कौन सा है? भारत में सबसे ऊंचा पठार जो है वो हमारा है लद्दाख का पठार। सबसे ऊंचा पठार जो है वो हमारा लद्दाख का पठार, यानी कि सी ऑप्शन हमारा सही हो जाएगा। उनसठ का हमारा सी सही आंसर होगा। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं, यानी साठ नंबर क्वेश्चन की ओर। कहता है कि गर्म शुष्क मौसम के दौरान भारतीय उपमहाद्वीप पर निम्नलिखित में से किस क्षेत्र में न्यूनतम दाब रहता है? तो ये पश्चिमोत्तर प्रदेश जो है हमारा, उसमें सबसे न्यूनतम दाब रहता है, ठीक है। पश्चिमोत्तर प्रदेश में सबसे न्यूनतम दाब रहता है गर्म शुष्क मौसम के दौरान। तो ये हमारा ऑप्शन सी सही हो जाएगा, साठ का सी। नेक्स्ट आता है पनामा नहर का निर्माण किस वर्ष हुआ था? तो पनामा नहर का जो निर्माण हुआ था वो हमारा हुआ था 1914 ईस्वी में, जब हमारा प्रथम विश्व युद्ध शुरू हुआ था, ठीक है। पनामा नहर का निर्माण जो है 1914 ईस्वी में हुआ था, जब प्रथम विश्व युद्ध शुरू हुआ था, ठीक है। और 1918 ईस्वी में प्रथम विश्व युद्ध खत्म हो गया था। अब आइए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है 62 नंबर, भारत में प्रायद्वीपीय नदी से संबंध सबसे ऊंचा निकास बेसिन कौन सा है? तो सबसे ऊंचा निकास बेसिन की बात करेगा तो वो कृष्णा हो जाएगा, ठीक है, कृष्णा नदी, ठीक है। सबसे अगर बड़ी नदी अगर बात की, सबसे लंबी नदी अगर बात की जाए प्रायद्वीपीय नदी में तो वो गोदावरी नदी हो जाएगा। और गोदावरी को हम लोग दक्षिण की गंगा भी कहते हैं, दक्षिण की गंगा हम लोग गोदावरी को ही कहते हैं, ठीक है। अच्छा, नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर आते हैं, तिरसठ नंबर क्वेश्चन की ओर। पाँच जगत वर्गीकरण किसने किया था? तो ये डब्ल्यू एच विटेकर ने किया था, यानी कि विटेकर हमारा आंसर हो जाएगा, अमेरिकी वैज्ञानिक थे ये विटेकर, तो ये हमारा विटेकर आंसर सही हो जाएगा। ठीक है, लीनियस ने जो है से द्विनाम पद्धति दिया था और इन्होंने <clears throat> दो वर्गों में पूरे जगत के वर्गीकरण किया था। ठीक है, तो ये तिरसठ का ऑप्शन ए सही हो जाएगा आपका। नेक्स्ट आता है हमारा काइटिनी बहिकंकाल वाले जीव कौन से होते हैं? तो काइटिनी बहिकंकाल वाले जो जीव होते हैं वो समुद्री अर्चिन होते हैं, समुद्री अर्चिन, यानी ऑप्शन सी हमारा सही हो जाएगा, ऑप्शन सी हमारा सही हो जाएगा। ये सिक्सटी फोर का ऑप्शन सी समुद्री अर्चिन। नेक्स्ट है हमारा सिक्सटी फाइव नंबर, कहता है वयस्क व्यक्ति की हृदय धड़कन दर क्या होती है? तो वयस्क व्यक्ति की हृदय, अगर स्वस्थ व्यक्ति है तो उसकी हृदय धड़कन जो है प्रति मिनट एक मिनट में सत्तर से अस्सी बार, यानी बहत्तर बार जनरली आता है, कहीं कहीं पे लिखा हुआ, तो सत्तर से अस्सी के बीच में होगा प्रति मिनट। ठीक है, यानी ऑप्शन डी इसका सही हो जाएगा पैंसठ का। ठीक है, नेक्स्ट हमारा आता है साइट्रिक एसिड मुक्त रूप में किसमें होता है? साइट्रिक एसिड जो है वो हमारा पाया जाता है नींबू में, साइट्रिक एसिड हमारा नींबू में पाया जाता है। सेब में आपका मैलेइक एसिड होता है, दूध में आपका लैक्टिक एसिड होता है, इमली में आपका टार्टारिक एसिड होता है। ठीक है, साइट्रिक एसिड आपका नींबू में होता है। नेक्स्ट है हमारा निम्नलिखित में से कौन सा कृमि जो है फीता कृमि होता है? तो फीता कृमि जो है हमारा वो टीनिया हमारा फीता कृमि इसमें दिख रहा है, टीनिया जो है हमारा इस ऑप्शन में फीता कृमि है, यानी कि सिक्सटी सेवन का सी ऑप्शन आपका सही हो जाएगा। अब हम बात करते हैं दूध की शुद्धता किससे मापी जाती है? तो ये दूध की शुद्धता जो है वो हम लैक्टोमीटर से मापते हैं, यानी ऑप्शन बी इसका सही हो जाएगा। दूध की शुद्धता जो है हम लैक्टोमीटर से मापते हैं, थर्मोमीटर से टेम्परेचर मापते हैं, हाइड्रोमीटर से हम आ, हाइड्रोमीटर है तो घनत्व मेजरमेंट करते हैं। ठीक है, अब आते हैं next sixty nine question number पे। निम्नलिखित में से किसकी, किसका ध्वनि के वेग पर कोई प्रभाव नहीं पड़ता है? तो ध्वनि के, ध्वनि के वेग पर जो है वो आपका दाब का प्रभाव पड़ता है, तापमान का भी प्रभाव पड़ता है, आर्द्रता का प्रभाव नहीं पड़ता है और घनत्व का प्रभाव पड़ता है। यानी कि ध्वनि के वेग पर आर्द्रता का प्रभाव नहीं पड़ता, यानी कि आपका सी नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा। ठीक है, सत्तर सत्तर नंबर क्वेश्चन कहता है कि वृत्ताकार पथ के चारों ओर पिंड की गति किसका उदाहरण है? तो जब कोई अगर वृत्ताकार पथ पर कोई पिंड अगर चल रहा है तो उसके चाल समान हो सकते हैं, लेकिन वेग कभी समान नहीं होगा। तो यानी कि समान चाल और परिवर्तित वेग, ये हो सकने वाली बात है, ऐसा होगा ज़रूरी नहीं है। ठीक है, क्योंकि चाल बदलता हुआ रह सकता है, लेकिन ये वेग जो है हमेशा बदलबे करेगा, ये ये फैक्ट है, ठीक है। परिवर्ती वेग होगा, समान चाल हो सकता है, ठीक है। तो ये ऑप्शन सी आपका सही हो जाएगा, यानी कि ऑप्शन सी आपका इसमें सही आंसर है। आइए नेक्स्ट चलते हैं सेवेंटी वन पे। तो धारावाहक चालक किससे संबंध होता है? धारावाहक चालक जो है ये आपका इसमें चुंबकीय क्षेत्र उत्पन्न करता है। धारावाहक अगर चालक है तो उसके चारों ओर जो है से चुंबकीय क्षेत्र उत्पन्न होते हैं, ठीक है। तो हम इसमें कर सकते हैं चुंबकीय क्षेत्र, धारावाहक चालक जो है से चुंबकीय क्षेत्र से संबंधित होता है, ठीक है। नेक्स्ट आता है हमारा एक किलो बीट जो है कितने बीट के बराबर होता है? तो एक किलो बीट जो है वो दस सौ चौबीस बीट के बराबर होता है। एक किलो बीट जो है दस सौ चौबीस बीट के बराबर होता है, ठीक है। अच्छा, एक एम बी जो है से दस सौ चौबीस बाइट के बराबर होता है। अब आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। कहता है कंप्यूटर पर सेव की गई फाइल को फाइंड और सेलेक्ट करने के लिए निम्नलिखित में से किस विकल्प का प्रयोग किया जाता है? कंप्यूटर पर सेव की गई फाइल को फाइंड और सेलेक्ट करने के लिए निम्नलिखित में से किस विकल्प का प्रयोग किया जाता है? तो इसका हमको ऑप्शन जो होगा वो हमारा हो जाएगा ओपन कमांड को सिलेक्ट करना, यानी कि ओपन कमांड को हम लोग सिलेक्ट करते हैं किसके लिए? तो आ, फाइल को फाइंड और सिलेक्ट करने के लिए, ठीक है। तो ये हमारा ऑप्शन तिहत्तर का डी हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन की लेजर प्रिंटरों की तुलना में डॉट मैट्रिक्स प्रिंटर कैसे होते हैं? तो लेजर प्रिंटर की तुलना में डॉट मैट्रिक्स जो है से सस्ता होता है, यानी कि कम महंगे होते हैं, ठीक है। नेक्स्ट है हमारा कि राम सेतु शुरू होता है, तो राम सेतु जो है ये रामेश्वरम के धनुषकोडी से शुरू होता है, यानी कि ऑप्शन ए हमारा सही हो जाएगा, ठीक है। फिर हमारा आता है नेक्स्ट क्वेश्चन कि निम्नलिखित संघ में शासित राज्यों में स्त्री साक्षरता 2011 की जनगणना के अनुसार उच्चतम है। तो 2011 की जनगणना के अनुसार जो है वो लक्षद्वीप, इसमें ऑप्शंस के अनुसार से लक्षद्वीप जो है सबसे ज़्यादा स्त्री साक्षरता वाला टेरिटोरीज है, ठीक है। अब आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर हम। सेवेंटी सेवन कहता है कि इको मार्क इको मार्क जो है योजना वर्ष उन्नीस सौ इक्यानवे में उपभोक्ताओं को ऐसे उत्पादों को खरीदने के लिए खरीदने के लिए प्रोत्साहित करने हेतु आरंभ की गई जिनका पर्यावरणीय प्रभाव कम हानिकारक हो। निम्नलिखित उपभोक्ता उत्पादों में से कौन सा इस योजना के अंतर्गत अधिसूचित नहीं है? तो ये ये हमारा जो है औषधियाँ एवं प्रतिजैविक जो है इसके लिए अधिसूचित नहीं है, यानी कि ऑप्शन डी नंबर जो है से इसका सही आंसर होगा, यानी कि आपका जो सेवेंटी सेवन का ऑप्शन डी सही होगा, औषधियाँ एवं प्रतिजैविक। कहता भारत में निम्नलिखित में से किस राज्य में नगरीय घनत्व सर्वाधिक है? तो नगरीय घनत्व जो है हमारा दोस्तों वो पश्चिम बंगाल का सबसे ज़्यादा है। नगरीय घनत्व पश्चिम बंगाल का सबसे ज़्यादा है, जबकि सबसे ज़्यादा जनसंख्या उत्तर प्रदेश का है और उसके बाद महाराष्ट्र का है, ठीक है। लेकिन नगरीय घनत्व जो है पश्चिम बंगाल का सबसे ज़्यादा है। अब आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन 79 नंबर पे कि राष्ट्रीय राजमार्ग विकास परियोजना के उत्तर दक्षिण तथा पूरब पश्चिम गलियारे जो हैं वो झांसी में आकर के मिलते हैं। उत्तर दक्षिण एवं पूरब पश्चिम गलियारे जो हैं वो झांसी में मिलते हैं, ठीक है। अब आते हैं नेक्स्ट नंबर यानी कि 80 नंबर क्वेश्चन पे, निम्नलिखित में कौन सुमेलित नहीं है? तो नाथुला दर्रा जो है अरुणाचल प्रदेश में ना होकर के सिक्किम में है, लिपुलेख उत्तराखंड में सही है, रोहतांग हिमाचल प्रदेश सही है, पालघाट केरल सही है, यानी कि हमारा ए ऑप्शन जो है से सुमेलित नहीं है, ये हमारा गलत है, ये सिक्किम होना चाहिए था, यानी कि 80 का ए आपका सही आंसर होगा। अब आते हैं निम्नलिखित में से कौन, इक्यासी नंबर क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन भारत के प्राकृतिक बंदरगाह हैं? प्राकृतिक बंदरगाह, ये थोड़ा सा मिस्टेक हो गया लिखने में। प्राकृतिक बंदरगाह जो है हमारा, ये चेन्नई जो है आपका कृत्रिम बंदरगाह, कोच्चि आपका प्राकृतिक बंदरगाह, तूतीकोरिन आपका कृत्रिम है, विशाखापट्टनम आपका प्राकृतिक, यानी कि दो और चार ऑप्शन सही हो जाएगा, यानी कि डी ऑप्शन सही है, यानी कि ऑप्शन इक्यासी का डी सही होगा, कोच्चि और विशाखापट्टनम। अब आते हैं हम 82 नंबर क्वेश्चंस पे। तो इसमें हमारा कहा गया है कि वर्ष, वर्ष 2011, वर्ष 2011 की जनगणना के अनुसार जनसंख्या को दृष्टि में रखते हुए निम्नलिखित राज्यों का अवरोही क्रम में प्रस्तुत कीजिए। यानी कि जनसंख्या को दृष्टि में रखते हुए कहा गया तो सबसे ज़्यादा जनसंख्या जो है वो उत्तर प्रदेश का था, यानी चार हमारा पहले होगा, उसके बाद हमारा महाराष्ट्र का, यानी तीन हमारा दूसरा नंबर पे होगा, यानी चार तीन, चार तीन वाला जो ऑप्शन है वो आपको एक ही ऑप्शन दिख रहा है, वो बी है, यानी बिहार जो है हमारा तीसरा नंबर पे, आंध्र प्रदेश हमारा चौथा नंबर पे, यानी कि चार तीन दो एक, यानी कि ऑप्शन बी हमारा सही हो जाएगा, ठीक है, ऑप्शन बी हमारा सही हो जाएगा, ठीक है। ये हमारा 82 नंबर क्वेश्चन था, उसका ऑप्शन बी नंबर सही है। अब आइए नेक्स्ट देखते हैं हमारा 83 नंबर, निम्नलिखित में से किसका उद्गम भारत में नहीं है? तो ये सतलज नदी जो है इसका उद्गम स्थल भारत में ना होकर के ये पाकिस्तान में इसका उद्गम स्थल है, यानी कि सतलज नदी इसमें हमारा आंसर हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट आते हैं हम एटी फोर नंबर, निम्नलिखित आर्द्र क्षेत्रों में किन्हें रामसर का दर्जा प्राप्त है? रामसर का दर्जा जो है वो चिल्का झील, लोकटक, केवलादेव, बुलर झील सबको प्राप्त है। ठीक है, रामसर का दर्जा जो है ये चारों को प्राप्त है। तो इसमें हमारा आंसर हो जाएगा उपयुक्त सभी, यानी कि उपयुक्त सभी, यानी डी नंबर ऑप्शन हमारा इसका आंसर हो जाएगा। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित राज्यों में से किसमें वर्ष उन्नीस सौ सड़सठ से इकहत्तर के मध्य अधिकतम गठबंधन सरकारें बनाने का रिकॉर्ड है? तो ये रिकॉर्ड जो है उत्तर प्रदेश का है। ये आपका उन्नीस सौ सड़सठ से इकहत्तर के मध्य में जो है अधिकतम गठबंधन सरकार उत्तर प्रदेश में बनी थी। ठीक है, अब आइए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। हमारा 86 नंबर क्वेश्चन हमारा क्या कहता है कि इसे भारत में सर्वोच्च न्यायालय के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? तो सर्वोच्च न्यायालय के संबंध में जो है ये हमारा क्या होता है कि इसका केवल मूल क्षेत्राधिकार है, नहीं इसका और भी अधिकार है, इसके केवल अपीलीय क्षेत्राधिकार है, ये दोनों है, इसका केवल परामर्श संबंधी क्षेत्राधिकार ये तीनों है, यानी कि इसका मूल अपीलीय और परामर्श संबंधी क्षेत्राधिकार यानी इस, ये सब हो जाएगा, यानी डी ऑप्शन डी इसका सही हो जाएगा, छियासी का डी। फिर हमारा आता है एटी सेवन नंबर क्वेश्चन कि निम्नलिखित में से कौन राज्य सरकार तथा स्थानीय शासन के बीच राजस्व बंटवारे के लिए उत्तरदायी है? तो ये जो है राज्य सरकार तथा स्थानीय शासन के बीच राजस्व बंटवारे के लिए उत्तरदायी हमारा होता है राज्य वित्त आयोग। राज्य वित्त आयोग जो है से ये उत्तरदायी होता है हमारा एटी सेवन का सी। एटी एट, हमारे संविधान के किस भाग में तीन सोपानों में पंचायतें बनाने की परिकल्पना की गई है? तो ये हमारा भाग दस में ऐसा वर्णित है कि इसे तीन सोपानों में पंचायतें बनाने की परिकल्पना की गई है। ठीक है, आइए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। एटी नाइन क्वेश्चन हमारा कहता है कि अनुपातिक प्रतिनिधित्व की व्यवस्था निर्वाचन क्रिया प्रणाली के रूप में सुनिश्चित करती है। तो ये जो अनुपातिक प्रतिनिधित्व की व्यवस्था जो है इसमें हमारा आता है सरकार की स्थिरता को सुनिश्चित करता है। ठीक है, यानी कि अनुपातिक प्रतिनिधित्व की व्यवस्था निर्वाचन क्रिया प्रणाली जो है ये सरकार की स्थिरता को सुनिश्चित करती है, यानी कि ऑप्शन बी नंबर इसका हमारा सही आंसर हो जाएगा 89 का। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, सांसद के सूचना अधिकार अधिनियम को भारत के राष्ट्रपति की स्वीकृति प्राप्त हुई। सांसद के सूचना अधिकार अधिनियम को भारत के राष्ट्रपति की स्वीकृति कब प्राप्त हुई? तो ये हमारा प्राप्त हुई थी 12 अक्टूबर 2005 को। 12 अक्टूबर 2005 को सूचना सूचना का अधिकार अधिनियम जो है सो 12 अक्टूबर 2005 को पारित हुई थी। अच्छा, नेक्स्ट है हमारा, निम्नलिखित में से संवैधानिक निकाय कौन नहीं है? ठीक है, तो संवैधानिक निकाय जो है से आपका संघ लोक सेवा आयोग है, राज्य लोक सेवा आयोग भी है, वित्त आयोग भी है, यानी योजना आयोग जो है से आपका संवैधानिक निकाय नहीं है। ठीक है, अब आइए हमारा पंचायत समिति के सदस्य खंड, पंचायत समिति के सदस्य जो हैं वो प्रत्यक्ष रूप से जनता द्वारा निर्वाचित किए जाते हैं। तो यानी ऑप्शन हमारा सी सही हो जाएगा। पंचायत समिति के सदस्य जो हैं प्रत्यक्ष रूप से जनता द्वारा निर्वाचित किए जाते हैं, ठीक है, यानी सी ऑप्शन सही हो जाएगा हमारा बानवे का। आइए नेक्स्ट तिरानवे की ओर बढ़ते हैं। तिरानवे में कि जिस समिति ने लोकतांत्रिक विकेंद्रीकरण और पंचायत राज की सिफारिश की उसका सभापति कौन था? तो ये जो हमारा लोकतांत्रिक विकेंद्रीकरण पंचायत राज की जो सिफारिश किए थे वो बलवंत राय मेहता समिति था, ठीक है। तो ये हमारा ऑप्शन डी हो जाएगा, 93 का डी। नेक्स्ट हमारा है चौरानवे नंबर क्वेश्चन की किस राज्य का सचिवालय भवन राइटर्स बिल्डिंग के नाम से जाना जाता है? तो राइटर बिल्डिंग्स के नाम से जाना जाने वाला जो हमारा सचिवालय भवन है वो असम में है, ठीक है, असम में ऐसा है, ठीक है। अब आते हैं 95, लोकसभा में एंग्लो इंडियन समुदाय के प्रतिनिधित्व के लिए प्रावधान संविधान में किस अनुच्छेद के अंतर्गत किया गया है? तो लोकसभा में एंग्लो इंडियन के समुदाय के प्रतिनिधित्व के लिए जो प्रावधान किया गया है वो 331 में वर्णित है, अनुच्छेद 331 में हमारा वर्णित है, यानी ऑप्शन ए। अब आइए नेक्स्ट है हमारा 96 नंबर क्वेश्चन, भारतीय संविधान के निम्नलिखित अनुच्छेदों में से किस एक के अंतर्गत विधान परिषद की स्थापना या समाप्ति की व्यवस्था की गई है? तो भारतीय संविधान के हमारा जो विधान परिषद की स्थापना समाप्ति की जो व्यवस्था की गई है वो हमारा है एक सौ उनहत्तर, ठीक है, छियानवे नंबर का हमारा हो जाएगा एक सौ उनहत्तर, ठीक है, यानी बी नंबर ऑप्शन हमारा सही हो जाएगा। अब आते हैं 97 नंबर पे, कहता है कि इसे जनसंख्या के पिरामिड में कौन सा समूह आश्रित आबादी के रूप में भी जाना जाता है? तो आश्रित आबादी हमारा जो सबसे कम उम्र वाला होगा वो हमारा आश्रित आबादी के रूप में जाना जाता है, यानी जीरो से चौदह वर्ष की जो आयु समूह है वो आश्रित आबादी के रूप में जाना जाता है, क्योंकि इस समय जो है से कोई कमाता नहीं है, बस वो मम्मी पापा पे आश्रित होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा कि एक सुनिश्चित आकृति में व्यवस्थित तारों का समूह जो है से क्या कहलाता है? तो एक सुनिश्चित आकृति में व्यवस्थित तारों का समूह आकाश गंगा कहलाता है, यानी कि ऑप्शन ए हमारा सही हो जाएगा, 98 का ये हमारा सही आंसर हो जाएगा। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, दक्षिण एशिया में वृद्ध जनसंख्या का सर्वाधिक प्रतिशत वाला देश आ, कौन सा है? तो दक्षिण एशिया में वृद्ध जनसंख्या का सर्वाधिक प्रतिशत वाला देश जो है वो भारत है, यानी भारत हमारा आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट हमारा है कि निम्नलिखित में से कौन सा वायु प्रदूषण का एक जैव सूचक है? तो वायु प्रदूषण का एक जैव सूचक जो है हमारा लाइकेन होता है, यानी कि ऑप्शन बी हमारा सही हो जाएगा। तो दोस्तों ये सौ क्वेश्चंस का सेट था दरोगा का, और दरोगा के लिए कर सकते हैं और bihar SSC के लिए बेस्ट पैटर्न पे हमारा ये सेट डाला गया जीके जीएस का। तो कैसा लगा वीडियो ये आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर कमेंट करें, साथ ही साथ इसको लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। चलिए फिर मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ। अगले वीडियो में हम लोग डिस्कस करेंगे फिर से सौ क्वेश्चन लेकर के आएंगे, ठीक है। तब तक के लिए बाय बाय।